सिटी बस योजना का लाभ लोगों को नहीं मिल पा रहा है। वर्तमान में केवल छह सिटी बसों का संचालन ही durg bhilai में किया जा रहा है। सुपेला बस स्टैंड में खड़ी तमाम बसें कबाड़ में तब्दील हो चुकी है।
केंद्र सरकार द्वारा अर्बन ट्रांसपोर्ट योजना के तहत साल 2015 में ग्रामीण इलाकों को शहर से जोड़ने और सस्ते दर पर आवागमन सुविधा उपलब्ध कराने सिटी बसों का संचालन शुरू किया गया था। durg bhilai में 130 करोड़ की लागत से इस योजना की शुरुआत की गई। durg जिले के लिए 70 बसें ही उपलब्ध कराई जा सकी। वर्षों से कबाड़ में तब्दील हो चुकी सिटी बसों का संचालन एक बार फिर से कुछ माह पूर्व किया गया था और सभी सिटी बसों के संधारण करने की बातें कही गई थी, जिस पर अमल नहीं किया जा सका। वर्तमान में केवल छह सिटी बसों का संचालन ही durg जिले में हो पा रहा है। सभी सिटी बसें सुपेला बस स्टैंड में खड़े खड़े रख रखाव के अभाव में कंडम हो चुकी हैं। छह सिटी बसों को लेकर ही रूट चार्ट तैयार किया गया है। साथ ही आठ सिटी बसें बनकर तैयार हैं, जिसे चलाए जाने परमिट के लिए आवेदन किया गया है। सिटी बसों का परिचालन नहीं होने से एक स्थान से दूसरे स्थान आना जाना कर रहे यात्रियों को बेहद परेशानियों का सामना करना पड़ता है। लोगों की परेशानियों को समझते हुए प्रशासन ने ऐसा रूट तय किया जिससे लोग अपने गंतव्य तक कम किराए में आसानी से पहुंच सके, लेकिन इस योजना का लाभ लोगों को कुछ वक्त तक ही मिला। कुछ माह पूर्व सिटी बसों के संचालन को लेकर निगम अधिकारियों द्वारा दावे किए गए थे, जो केवल कागजी ही साबित हुए। सुपेला बस स्टैंड में वर्तमान में उनहत्तर बसें हैं, जिनमें से छह बसें का ही परिचालन किया जा रहा है। वहीं आठ बसें परमिट मिलने के इंतजार में डिपो में खड़ी हैं। ग्रैंड ACN news के लिए संजय दुबे।